इंडिया मशहूर है पूरी दुनिया में क्रिकेट के लिए या फिर पॉलिटिक्स के लिए, लेकिन तीसरे नंबर पे बैडमिंटन को रख दीजिए, जिसका सबसे बड़ा रीजन ये भोली सी सूरत आंखों में मस्ती वाली प्यारी सी लड़की है जो बाहर से मुलायम दिखती जरूर है लेकिन कारनामे एकदम इम्पॉसिबल टाइप है। सही पकड़े हैं saina nehwal द देसी बैडमिंटन चैंपियन, इनकी जिंदगी पे फिल्म बनके रिलीज हो गई है। रियल लाइफ में तो बंदी सुपरहिट है, लेकिन रील में फिट है या फालतू, पूरी डिटेल में समझाती हूँ। स्वागत है आपका फिल्मी review ऑफ saina में। छोटा सा इंट्रो करा दूं पहले saina मैडम से आपका। लड़की एकदम आग है, बवाल, पूरी दुनिया में नंबर वन बैडमिंटन खिलाड़ी कैसे बनना है कोई सीखे इनसे। दो हज़ार पंद्रह में मैडम के सर पे वर्ल्ड चैंपियन का ताज सज गया था। तब से लेकर आज तक इनको एक बुरी आदत लग गई है घर की दीवार पे ट्रॉफी और मेडल सजाने की। बस ये मामूली से खास बनने वाला पूरा प्रोसेस समझाने की जिम्मेदारी बॉलीवुड ने अपने कंधों पे उठाई है, जिसमें Parineeti Chopra saina के कैरेक्टर में जान डालने की पूरी कोशिश कर रही हैं। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती, जरूर सुना होगा। बस इसी कॉन्सेप्ट पे saina की फिल्मी जिंदगी धीरे धीरे आगे बढ़ती है। पहले दुनिया की अपने टैलेंट से मुलाकात करवाना, बाद में सामने खड़े होने वाले दुश्मन को चित करना, फिर इश्क मोहब्बत प्यार की कुर्बानी देना और लास्ट में फाइनली नाम के आगे चैंपियन लिखवाना। लो पूरी फिल्म खत्म। अब डायरेक्ट काम की बात, फिल्म देखनी चाहिए या फिर नहीं, जवाब दोनों तरीके से दे सकती हूँ, हाँ भी और ना भी। पहले हाँ वाले पे फोकस करते हैं। लंबे टाइम से जिंदगी में मोटिवेशन की तलाश कर रहे हो, यूट्यूब पर रातों रात जिंदगी कैसे बदले टाइप के वीडियोस देखकर थक चुके हो, उससे बेटर ऑप्शन है saina. दो घंटे सिर्फ और सिर्फ अच्छी बातें सुनने और देखने को मिलेंगी। जिंदगी में लड़ाई कैसे करनी है, गिरने के बाद वापस खड़ा कैसे होना है, saina दीदी से थिएटर में जाके मिलो, सारी तरकीबें सीख जाओगे। अब ना वाले साइड पे आते हैं, ये वाला ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा गुरु। देखो आज के टाइम बॉलीवुड में सिर्फ दो चीजें बिकती हैं, पहली रीमेक और दूसरी बायोपिक। लेकिन जब हर दूसरी फिल्म खुद को बायोपिक बता के मार्केट में बेचने लगे ना, तो समझ जाओ स्कैम होने वाला है, हर्षद मेहता टाइप का। saina एक पॉजिटिव फिल्म है, इसका मतलब ये नहीं कि फिल्म अच्छी है। बॉलीवुड का एक फिक्स पैटर्न है हर बायोपिक बनाने का, सेम टू सेम उसी पे जीरो टू हंड्रेड saina पूरे रास्ते चलकर दी एंड हो जाती है। शुरू में बंदा ऊपर की तरफ चलेगा, फिर बीच में सीधा जमीन पे धड़ाम गिरेगा, तब आएंगे दुनिया वाले उसको ताने मारने, बेइज्जती करने। ध्यान से याद करो, इसके अलावा कुछ और देखा है तुमने बॉलीवुड की बायोपिक में? देखो फिल्म के मेकर्स की सबसे बड़ी गड़बड़ है कास्टिंग, मतलब परिणीति को saina के कैरेक्टर में डालना, ये चीज फिल्म को पूरी तरह ले डूबी है। परिणीति अच्छी एक्ट्रेस है नो डाउट, बट इस रोल में वो एक परसेंट भी फिट नहीं बैठती। बंदी का बोलने का ढंग, चलने का तरीका, बैडमिंटन से आशिकी, इस सब में saina एक बार भी नजर नहीं आती। सिर्फ परिणीति द एक्टर की शक्ल दिमाग में घूमती रहती है। एम एस धोनी देखी थी, सुशांत ने जो धोनी साहब का कैरेक्टर पकड़ा था, लोग गए तो थिएटर धोनी के लिए थे, लेकिन वापस बाहर सुशांत के फैन बनकर निकले थे। ये जादू होता है कास्टिंग में। जिस तरह एम एस धोनी बायोपिक में धोनी को हीरो बनाने की नहीं, सिर्फ धोनी बनाने की कोशिश की गई थी, वो चीज saina में एकदम उल्टी है। ना तो कोई स्ट्रगल दिखाया है और ना ही सीढ़ी पे नीचे से ऊपर चढ़ने का तरीका। बस हर पांच मिनट में एक बैडमिंटन का मैच आता है जिसको saina जीतकर आगे बढ़ जाती है। अरे बंदा माँ के पेट से चैंपियन बनकर थोड़ी पैदा होता है, टैलेंट पाया नहीं कमाया जाता है। बस ये वाली चीज फिल्म के मेकर्स ने शक्तिमान बना के गायब कर दी है। जो फिल्म के डायरेक्टर हैं Amole Gupte, इन्होंने मोल को काफी सीरियसली ले लिया है, नहीं नाम वाला नहीं, saina के चेहरे वाला। मतलब यकीन नहीं करोगे, हर फ्रेम में बंदी के चेहरे पे मोल का साइज बदलता रहता है। जैसे एक शॉट मारा तो मोल बेचारा नन्ना मुन्ना बच्चा तो दूसरे में द ग्रेट खली बन जाता है। लेकिन जो सपोर्टिंग कास्ट है उसने दिल जीत लिया, स्पेशली saina की मम्मी मेघना मलिक। अगर इनके ऊपर बायोपिक बनेगी ना तो मैं आज से ही फर्स्ट डे फर्स्ट शो की एडवांस बुकिंग कराने को तैयार हूँ। Manav Kaul the coach sir भी काफी दमदार कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। इनके चेहरे में आपको एक्टर नहीं गुरुजी द्रोणाचार्य नजर आएंगे, जिन्होंने स्टूडेंट का अंगूठा कटवा लिया था। इन शॉर्ट saina एक टाइम पास फिल्म है, लाइफ में मोटिवेशन की कमी है, जोश चाहिए या फिर सिर्फ खुशियां ढूंढ रहे हो, जाओ टिकट बुक कर लो। लेकिन दिमाग से काम लोगे तो पैसा पेड़ पे नहीं उगता, इससे बढ़िया इंटरनेट पे जाके saina nehwal के किसी बैडमिंटन मैच का रिकैप देख लो। बैडमिंटन का शौक और देश के लिए प्यार दोनों बढ़ जाएंगे। मेरी तरफ से saina को पांच में से दो स्टार्स, एक स्टार मेघना प्लस मानव की आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए और एक स्टार saina की रियल लाइफ स्टोरी को रील के थ्रू काफी लोगों के लिए इंस्पिरेशन की तरह शोकेस करने के लिए। We all needed it. बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा काफी मिसफिट कास्टिंग के लिए, परिणीति इस रोल में बिल्कुल फिट नहीं बैठती। एक स्टार चैंपियन दिखाने पे फोकस डालकर चैंपियन बनाने वाले प्रोसेस को इग्नोर मारने के लिए और एक स्टार बैडमिंटन में डाले गए कुश्ती वाले डायलॉग्स के लिए, मार दूंगी फोड़ दूंगी चित करना। saina दीदी किस लाइन में आ गई आप? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.